बिहार अजीब है, इतना अजीब कि नीतीश कुमार एक बार बयानबाजी करने के बाद आज दूसरी बार जब मीडिया के सामने आए तो उन्होंने कहा कि आप क्यों पीते हैं ये सब, अगर आप पिएंगे तो आपके साथ यही हश्र होगा। मतलब नीतीश जी ये कहना चाहते हैं कि शराब बेच रहा है तो उसका खरीदिए मत, उसको नुकसान हो जाएगा। अगर आप खरीदिएगा और पीजिएगा तो आप चले जाइएगा। ये नीतीश कुमार जी की भाषा है और इसी पर राजनीति पूरी बिहार की अभी गर्म है। हम आपको कल दिन भर शराब के बारे में अपडेट कर रहे थे और आज भी मन अभी शराब की तरफ चला गया, क्योंकि जब गोपालगंज के मोहम्मदपुर से फोन आ रहा है तो कलेजा पसीज जा रहा है, ये सोचकर कि नीतीश कुमार की सरकार ने आखिर बिहार में कैसी शराबबंदी की है। ये सोचकर कि जब नीतीश कुमार आकर बहुत तैश में कहते हैं कि छठ के बाद समीक्षा बैठक होगी, तो हमको लगता है कि उस समीक्षा बैठक में क्या होगा। क्या वो अपने अधिकारियों को वो कहेंगे कि हुजूर सुनो लो, अब जाकर घूस का जो आंकड़ा है बढ़ा दो, अगर तुम एक बोतल पर 500 ले रहे हो तो अब एक बोतल पर 1500 लेना, लेकिन दारू रोकना मत। और इसके बाद जब हो हल्ला मीडिया में नहीं रुका तो नीतीश कुमार ने आज फिर बैठक बुलाई थी मद्य निषेध विभाग की, और उन्हें साफ-साफ यह आदेश दिया गया है जो जो शराब बेच रहा है उसको पकड़कर उस पर कठोर से कठोर कार्रवाई की जाए। अब हम बस ये सोच रहे हैं कि पिछले 5 सालों में कितनी कार्रवाई हो चुकी है, लेकिन फिर भी शराब क्यों मिल रहा है। हम ये सोच रहे हैं कि गोपालगंज के मोहम्मदपुर में अगर विपक्ष ने चाल चल दिया है तो एनडीए के पास क्या पुलिस बल नहीं है? क्या नीतीश कुमार के पास गृह विभाग नहीं है कि वो उस पर एक्शन ले सके? तेजस्वी यादव ने बिल्कुल ठीक कहा है कि मुख्यमंत्री साहब पीने वाले को कह रहे हैं कि अगर तुम पियोगे तो चले जाओगे, लेकिन बेचने वाले को कुछ भी नहीं बोल रहे हैं। कांग्रेस वालों ने भी ठीक कहा है कि नीतीश कुमार की सरकार ने एक पैरेलल समानांतर इकोनॉमी खड़ा कर दिया है शराब के रूप में, क्योंकि जितना का शराब का राजस्व आता था बिहार में वो अब सीधा सरकार को नहीं मिलता है, वो उन गुंडे और मवालियों को मिलता है जिसको नीतीश कुमार की सरकार या फिर सत्ता का संरक्षण जिनको पाल पोष कर बड़ा कर रहा है। और इसी के मद्देनजर जब आज विपक्ष सड़कों पर चिल्ला रहा है, सोशल मीडिया पर आवाज उठा रहा है, लेकिन फिर भी हमारे मुख्यमंत्री जी आते हैं और धीरे से कहकर चले जाते हैं कि अगर आप पीजिएगा तो आप चले जाइएगा। गोपालगंज, बेतिया, मुजफ्फरपुर, रोहतास, पूरे बिहार से ऐसी खबरें पूरे साल भर में आती हैं कि यहां पर जहरीली शराब पीने से ये मर गए, लेकिन हमारे सरकार के कान पर जू नहीं रेंगता। उन्हें यह भी तक समझ नहीं आता कि अगर आपका पुलिस वाला इतना ईमानदार होता तो बिहार में शराब आता ही नहीं, और उसके बाद अगर आपका पुलिस वाला इतना ईमानदार होता तो आने के बाद भी खुले तौर पर बेच नहीं पाता। लेकिन हमको इससे कोई मतलब नहीं है। हमको सीधा सीधा ये कह देना है कि उपचुनाव की हार जाने के बाद विपक्ष पगला गया है और सठिया गया है, लेकिन हमको इस पर यह सोचने की जरूरत नहीं है कि क्या सरकार के लोग ही इसमें संलिप्त हैं। अगर आपको बात जानना है तो नीतीश कुमार साहब जब भाषण दे रहे थे, आज ये कह रहे थे कि मीडिया वाला सबको कि जो पिएगा वो चल जाएगा, तो उनके बगल में जो मंत्री साहब खड़े थे उनके भाई के ऊपर आरोप लगा है कि उनके स्कूल में 4 कार्टून दारू रखा हुआ था, आज तक उसकी गिरफ्तारी नहीं हुई है।
वो मंत्री साहब से कोई सवाल नहीं पूछा गया है, लेकिन नीतीश कुमार हर बार यही आकर चिल्लाकर चले जाते हैं कि शराबबंदी महिलाओं के मांग पर की गई थी। और अब नीतीश कुमार जी ने कहा है कि जितने भी सरकारी आवास बिहार में हैं उस पर जाकर रंगाई पुतवाई करवाइए शराब के फेवर में कि शराब नहीं पीना चाहिए। और इससे क्या होगा ये हमको समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि जितनी रंगाई पुताई बिहार में होती है, जितनी मानव श्रृंखला बिहार में बनती है, अगर उसका हम लोग रिजल्ट से उसका कंपेरिजन करें तो हम पाएंगे कि हमारी उपलब्धि शून्य है। लेकिन नीतीश कुमार जी ये चाहते हैं कि जो पिएगा वो जाएगा, लेकिन बेचने वाले पर उनकी पुलिस कोई भी कार्रवाई नहीं करेगी। बाकी इस पर कोई अपडेट आएगा तो आपको हम इत्तला करेंगे। आप ये दुआ करिए कि नीतीश कुमार की सरकार के होश ठिकाने आ जाएं और वो अधिकारियों को कम से कम ये ऑर्डर दें कि जो बेच रहा है उसको रोक दिया जाए, नहीं तो दारू बिहार में खोल दीजिए। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।